हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रेडमी की तरफ से एक नया स्मार्टफोन जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया रेडमी ने इंडिया के अंदर, रेडमी का 9 Activ. तो इस वीडियो में मैं इसकी unboxing करके आपको बताऊंगा इसके अंदर क्या-क्या खूबियां हैं, क्या-क्या कमियां हैं, आपको इसको ख़रीदना चाहिए या फिर नहीं। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। बॉक्स आपको इसका कुछ इस तरीके से मिल जाता है। पीछे की तरफ ये सारी स्पेसिफिकेशंस दी गई हैं, आप पढ़ सकते हैं। बाकी दोस्तों रेट जो मिलता है बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ वो है ग्यारह हज़ार का, लेकिन ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा अमेज़ोन पर साढ़े नौ हज़ार का। रेट है इसका साढ़े नौ हज़ार, नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। चलिए देखते हैं इसके साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जो मेरे पास है ब्लैक टाइप के कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। एक मिनी बॉक्स मिल जाता है इसके बाद, जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर दिए गए हैं इसके कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। कवर इसके साथ दोस्तों आपको नहीं दिया गया, वो आपको अलग से ही ख़रीदना पड़ेगा मार्केट से। इसके बाद दी गई है ये ब्लैक कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। और दोस्तों टाइप सी केबल इसके साथ आपको नहीं दी गई, USB to micro USB cable ही मिलती है। आखिर में रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। बाकी इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल सा दस वॉट का ही चार्जर है। चार्जर आपको फास्ट तो नहीं दिया गया, सिंपल दस वॉट का ही मिलता है। बाकी मुझे इसके अंदर कमी ये लगी, अगर बॉक्स के अंदर कवर भी होता, टाइप सी केबल होती तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहता। तो ये सारा सामान आपको मिलता है दोस्तों लेटेस्ट रेडमी के 9 Activ के साथ साढ़े नौ हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के अंदर आपको कंटेंट्स क्वालिटी वाइज तो काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं। डेटा केबल चार्जर की क्वालिटी, बिल्ड क्वालिटी बहुत बढ़िया है। बाकी अगर टाइप सी केबल होती, कवर भी होता तो और ज़्यादा अच्छा रहता। चलिए बात कर लेते हैं अब दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। इस मोबाइल का डिज़ाइन मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों अगर आपने Redmi 9 देखा है, इससे पहले जो लॉन्च हुआ था उसी का सक्सेसर है ये, उसी की तरीके से इसके अंदर भी आपको डिज़ाइन दिया गया है। हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है, लाइनिंग्स दी गई हैं पूरे बैक पैनल पे जो काफ़ी अच्छी लगती हैं और क्वालिटी बढ़िया होने की वजह से स्क्रैचेस कम आते हैं बैक पैनल पे। डिज़ाइन की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। बाकी डिज़ाइन इसके अंदर आपको थोड़ा डिफरेंट नहीं दिया गया, बिल्कुल वैसे ही मिलता है पहले की तरह। नीचे की तरफ रेडमी की ब्रांडिंग दी गई है। इसके अलावा दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको मिल जाता है बैक पैनल पे बीच में, और कुछ इस डिज़ाइन में आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं। डिज़ाइन कुछ इस तरीके का है, लग रहे हैं चार। बाकी दोस्तों दो कैमरे मिलते हैं, इसमें मेन कैमरा है पहला तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल का, फ्रंट है इसका पाँच मेगापिक्सल का। कैमरे की जो दोस्तों परफॉर्मेंस है वो आपको इसके अंदर काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इसका डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों डिज़ाइन में ये मोबाइल काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि क्वालिटी काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो अच्छी दी गई है इसके अंदर।
बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो इस मोबाइल के अंदर आपको साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है, सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ की, जो कि एक I P S H D plus display है। अगर full H D plus display होती तो काफ़ी बढ़िया रहता। बाकी दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी एक्चुअल में आपको कैसी मिलती है, रियलिटी में कैसी है इसकी डिस्प्ले, मैं आपको दिखा देता हूँ। बाकी इतना ही सेटअप होता है। इतने दोस्तों मैं आपको एक ब्लूटूथ दिखाना चाहता हूँ जो कि है एक्सा कंपनी की तरफ से, एक्सा का G T one true wireless gaming earbuds. दोस्तों ये गेमिंग ईयरबड्स हैं, इनका बॉक्स आपको कुछ इस तरीके से दिया गया है। साइड में आपको ये सारी स्पेसिफिकेशंस मिल जाती हैं। ये गेमिंग ईयरबड्स हैं, क्वालिटी इनकी आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया दी गई है। चलिए जल्दी से इनको अनबॉक्स कर लेते हैं, देखते हैं इनके साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो पैकिंग इनकी काफ़ी बढ़िया है। जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले ये यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इसके। इसके बाद दोस्तों मिल जाते हैं कुछ ये पेयर्स ईयर टिप्स के। इसके साथ दोस्तों आपको ये टाइप सी केबल दी गई है, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। केस का डिज़ाइन अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, काफ़ी यूनिक डिज़ाइन है इसका, डायमंड कट के अंदर। और दोस्तों पीछे की तरफ चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। फ्रंट में आपको एलईडी लाइट्स मिल जाती हैं दोनों तरफ, जो बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती हैं। डिज़ाइन तो इसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। जब आप इसको ओपन करते हैं इसकी लिड को तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है। और दोस्तों ईयरबड्स के अंदर भी आपको लाइट्स दी गई हैं जो बहुत ज़्यादा यूनिक लगती हैं। काफ़ी बढ़िया ईयरबड्स हैं ये। दोस्तों केस की क्वालिटी भी आपको काफ़ी ज़्यादा हार्ड दी गई है, काफ़ी सॉलिड क्वालिटी का केस है। और दोस्तों पाँच सौ एम एच की बैटरी कैपेसिटी है इसकी, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। तो बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा। और दोस्तों कुछ इस तरीके से आप इसको ओपन कर सकते हैं। ईयरबड्स के अंदर दोस्तों आपको मैग्नेटिक इफेक्ट दिया गया है केस के अंदर भी। जब आप इनको ऐसा प्लेस करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाते हैं, जो चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसके अलावा दोस्तों बैटरी बैकअप इनके अंदर आपको बहुत बढ़िया मिलता है। गेमिंग मोड दिया गया है अलग से, टच कंट्रोल इसके अंदर आपको दिया गया है। साउंड की क्वालिटी, बैटरी बैकअप, डिज़ाइन, हर चीज़ बहुत ज़्यादा बेस्ट है। इनके बाय करने का लिंक दोस्तों मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। प्राइस है इनका पचास डॉलर के आसपास, लगभग पैंतीस सौ रुपये के आसपास। चलिए Redmi 9 Activ देख लेते हैं, ऑन हो चुका है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। दोस्तों वैसे तो यूज़ करने में ही काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगता है, हैंग होने की दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलती। बाकी इसके अंदर आपको दोस्तों डिस्प्ले में सिक्सटी हर्ट्ज़ का ही नॉर्मल रिफ्रेश रेट मिलता है, क्योंकि कीमत ही काफ़ी कम है। इस बजट के अंदर ज़्यादातर स्मार्टफोन्स में आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ का ही रिफ्रेश रेट मिलता है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस काफ़ी बढ़िया दिया गया है। अब इसकी डिस्प्ले की जो क्वालिटी है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ, बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो डिज़ाइन इसके अंदर आपको वही पुराना दिया गया है, नॉच वाला। एजिस बेजल्स आपको काफ़ी कम दिए गए हैं। बाकी दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, हालांकि I P S H D plus display है, full H D plus display नहीं दी गई, लेकिन फिर भी दोस्तों डिस्प्ले के जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस हैं, उसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाते हैं। डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर ये मोबाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, साइज़ भी अच्छा है, डिज़ाइन तो इसके अंदर वैसे आपको नॉर्मल ही दिया गया है। बाकी दोस्तों ब्राइटनेस और कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं।
दूसरा एंगल से मैं आपको इसका डिज़ाइन दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है। लाइनिंग्स आपको कुछ इस तरीके से मिल जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इस मोबाइल को तो सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ। काफ़ी स्लिम मोबाइल है ये, पतला भी है, हल्का भी है। सिम की ट्रे ऐसी दी गई है जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये खूब इसके अंदर आपको दी गई है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फोर जी जियो की सिम इसमें आप यूज़ कर सकते हैं। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो माइक दिया गया है इस तरफ, बीच में चार्जिंग पोर्ट है और राइट साइड पर आपको स्पीकर दिया गया है। राइट साइड पर देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर का बटन दिया गया है। बटन्स मुझे इसके थोड़े से अंदर की तरफ लगे, पावर का बटन थोड़ा अंदर लगा, अगर और ज़्यादा बाहर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। ऊपर से देखेंगे तो हेडफोन जैक दिया गया है इस तरफ। बाकी दोस्तों साइडों से बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। कैमरा कुछ इस तरीके से इतना बाहर निकला हुआ है। कवर लगाने के बाद बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। आप कैमरे की साइड से भी रखेंगे तो स्क्रैचेस नहीं आएंगे। इसके अंदर दोस्तों आपको साढ़े नौ हज़ार में दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी फ्री मिल जाती है। तकरीबन ग्यारह जी बी के आसपास पहले से यूज्ड है, तो आपको बावन जी बी स्टोरेज फ्री दी गई है इसके अंदर, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। अक्सर आपको पचास जी बी के आसपास ही मिलती है। इसके अंदर दोस्तों आपको एंड्रॉयड का टेन वर्जन दिया गया है। लेटेस्ट वर्जन इलेवन होता तो काफ़ी बढ़िया रहता, क्योंकि लेटेस्ट मोबाइल है ये Redmi 9 Activ, तो लेटेस्ट वर्जन होना चाहिए था। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। और दोस्तों इसके अंदर आपको प्रोसेसर दिया गया है मीडियाटेक का जी थर्टी फाइव। तो अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, थोड़े बहुत हैवी यूज़र हैं तो दिक्कत नहीं होगी। बाकी अगर आपको परफॉर्मेंस की वजह से ही मोबाइल लेना है तो दोस्तों इसके अंदर आपको प्रोसेसर इतना भी ज़्यादा बढ़िया नहीं दिया गया अगर आपको प्रोसेसर की वजह से ही मोबाइल लेना है। बाकी नॉर्मल यूज़ के अंदर जैसे आपको गेम वगैरह नहीं खेलने, कॉलिंग वगैरह करनी है, व्हाट्सएप यूट्यूब वगैरह यूज़ करना है, थोड़ी बहुत गेम खेलने हैं तो दिक्कत नहीं होगी। बाकी अगर आपको हेवी गेमिंग करनी है तो इसके अंदर आपको ज़रूर दिक्कत होगी, क्योंकि इसके अंदर आपको प्रोसेसर नॉर्मल ही दिया गया है। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं Redmi 9 Activ के अंदर साढ़े नौ हज़ार में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो इसके अंदर कैसी है। तो दोस्तों अगर आपको बैटरी बैकअप बढ़िया चाहिए तो ये आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। बैटरी इसके अंदर आपको अच्छी दी गई है, आप इसको ख़रीद सकते हैं। डिस्प्ले आपको बढ़िया चाहिए तो भी आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा, आप इसको ख़रीद सकते हैं। डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको अच्छी दी गई है, ब्राइटनेस कलर्स काफ़ी बढ़िया हैं। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो नॉर्मल परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर मिल जाती है, आप इसको ले सकते हैं। कैमरा इसके अंदर वैसा आपको अच्छा दिया गया है। बाकी दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर की वजह से मोबाइल लेना है तो मैं आपसे कहूँगा आप कोई और सा स्मार्टफोन देख लीजिएगा। इस बजट के अंदर आपको और दूसरे स्मार्टफोन्स मिल जाते हैं ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर वाले। बाकी दोस्तों डिज़ाइन इसके अंदर आपको अच्छा दिया गया है, तो अगर आपके लिए डिज़ाइन मैटर करता है, रैम और स्टोरेज आपको अच्छी चाहिए तो भी ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा, आप इसको ले सकते हैं। तो सिर्फ एक प्रोसेसर को लेकर मुझे ये नॉर्मल लगा, बाकी सारी खूबियाँ इसके अंदर आपको बढ़िया दी गई हैं, आप इसको ले सकते हैं अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, परफॉर्मेंस की वजह से आपको मोबाइल नहीं लेना, गेमिंग वगैरह नहीं करनी, तो ये मोबाइल आप ले सकते हैं, आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको ये कैसा लगा कैसा नहीं, कमेंट करके बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो है लाल कलर का बटन उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिएगा Whatsapp पर, फेसबुक पर। और ईयरबड्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर चेक कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।